हेलो, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का नमस्ते इंडिया में। मैं हूं मोहम्मद आसिम। क्या मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, ये टाइम कैसा लगा आपको? क्या मेरी आवाज ढंग से आ रही है? यस प्लीज एक बार जल्दी से बता दीजिए। Good evening, good evening everyone. कल आपकी क्लास भी शाम को ही होगी, Monday onwards back to morning हो जाएगी, ठीक है? तो मेरी आवाज सबको आ रही है? Voice is clear? चलिए जल्दी ज्वाइन कर लो, फिर अपन शुरू करते हैं आज के इस। चौंका दिया सर, क्यों भाई? सुबह की जगह शाम को मिल गए इसलिए। चलो शुरू करें। New NDA batch very soon, of course very soon. आज ये नमस्ते इंडिया जो है शाम को हो रहा है, ये कल भी आपको एक दिन और शाम को मिलेगा, उसके बाद Monday onwards back to morning हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं भाई, पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल ये रहा आपके सामने। हाँ जी, Recently, which of the following country and the Indian government has jointly conducted the virtual cyber security exercise for 26 countries? अब देखो, भारत सरकार ने यहां पर 26 देशों के लिए, 26 कंट्रीज के लिए किस देश के साथ एक वर्चुअल तरीके से साइबर एक्सरसाइज करी है? तो देखो यार, एक वर्चुअल तरीके से क्या हुई है, यानी वर्चुअल मतलब आपको समझ में आ रहा है, डिजिटल रूप से क्या हुआ है, एक साइबर, एक साइबर एक्सरसाइज करी है, साइबर सिक्योरिटी के लिए एक्सरसाइज करी गई है, ठीक है। अब यहाँ पर जो करे गई है ये 26 कंट्रीज के लिए किया गया है और ये भारत ने किया है यूके के साथ, ये भारत ने किया है यूके के साथ। ध्यान रखना, जो 26 कंट्रीज हैं वो सारे 26 कंट्रीज इस एक्सरसाइज के इनवाइटीज थे जो इस एक्सरसाइज में यहां पर ज्वाइन किए गए, ठीक है। अब ये जो यहां पर एक्सरसाइज हुआ है, ये एक्सरसाइज किसने किया है, इसको कौन कंडक्ट किया है इंडिया की तरफ से? इंडिया की तरफ से यहां पर रहा है एनएससीएस। नोट कर लीजिए एनएससीएस, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? नेशनल, प्लीज नोट कर लीजिए, national security, national security council secretariat, council secretariat, ठीक है ना। इस ये बॉडी है जो इंडिया की तरफ से थी, जिसने यहां पर यूके गवर्नमेंट के साथ मिलकर ये एक्सरसाइज वर्चुअल तरीके से जो हुई है वो करके दिखाई है, ठीक है ना, ये करके दिखाई है। पॉइंट समझ में आ गया, ठीक है ना। अब इंडिया का यहां पर एक इंडिया लेड एक इनिशिएटिव है जिसको बोलते हैं हम लोग काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव। नोट करिए, जिसको हम लोग बोलते हैं काउंटर, काउंटर रैंसमवेयर, ransomware initiative, counter ransomware initiative, ये इनिशिएटिव है और ये इनिशिएटिव भारत लीड करता है, इंडिया लेड है, इंडिया इसको लीड करता है, ठीक है। तो ये जो भी आपका यहाँ पर सिक्योरिटी एक्सरसाइज हुआ है 26 कंट्रीज के लिए, 26 इनवाइटीज के लिए, वो भारत सरकार ने यूके के साथ किया है। और यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर बॉडी है, ये जो पर्टिकुलर इनिशिएटिव है इंडिया का, इसके, इसके तहत ये एक्सरसाइज करी गई है, ठीक है। तो India is leading this particular initiative, counter ransomware initiative, India इसको लीड कर रहा है और इसी इनिशिएटिव के तहत ये साइबर एक्सरसाइज यूके गवर्नमेंट के साथ करी गई है। पॉइंट समझ में आ गया, क्लियर हो गया? चलो आ जाओ नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल, which of the following Indian cities join the UNESCO network of learning cities. अब देखो यहां पर यूनेस्को का, यूनेस्को का एक global, global network, global network of learning cities चलता है, ऑफ लर्निंग सिटीज चलता है। इसको शॉर्ट फॉर्म में जीएनएलसी बोला जा रहा है, यूनेस्को जीएनएलसी बोला जा रहा है। अब यहां पर इसके, इसके तहत क्या किया जाता है, इसमें कौन-कौन से शहर आते हैं, इसमें वो शहर आते हैं जो लाइफ टाइम कुछ ना कुछ लर्निंग देके जाते हैं। यहां पर वारंगल, थिसरूर और नीलंबूर, ये दोनों का सिटीज तो आपको मिल जाएंगे केरला के अंदर, ये दोनों सिटी मिल जाएंगे केरला में, और वारंगल आपको मिल जाएगा in the city of, in the state of. <clears throat> Sir sorry पर आपने तो रिप्लाई नहीं किया, देखा नहीं यार मैंने, I am not able to, मैं देख नहीं पाया। ठीक है बताइए जरा। हाँ जी, यस प्लीज, <clears throat> बिल्कुल सही है। तो वारंगल आपको मिलेगा तेलंगाना में, तो तेलंगाना का एक शहर आ गया आपका वारंगल, केरला के दो शहर हो गए थिसरूर, इनको यूनेस्को की global network of learning cities में शामिल किया गया है। टोटल आपको इनसे, इसके अंदर आपको टोटल 294 सिटीज देखने को मिलेंगे, दो सौ चौरानवे सिटी होंगे जो इसके अंदर हिस्सा पार्टिसिपेट किए गए हैं, ठीक है ना। तो यहां सिटी क्या दिखाता है, ये सिटी क्या बताता है, ये लाइफ टाइम, ये सिटीज जो है लाइफ टाइम लर्निंग देते हैं, लाइफ टाइम लर्निंग आउटकम्स आपको इन सिटीज से देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसलिए यहां पर ये ये सिटीज को ऐड किया जाता है। यहां पर टोटल इंडिया के अंदर देखोगे तो 77 सिटीज हैं इंडिया के अंदर, इनमें से टोटल 77 सिटीज हैं जो इसके पार्ट हैं, ठीक है ना। तो टोटल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है। टोटल 77 आपको मिलेंगे, टोटल 77 सिटीज मिलेंगे, उसमें से चौवालीस और 44 कंट्रीज में, उसमें से ये भी एक पार्ट हो चुके हैं, ठीक है, क्लियर है। मतलब हाल फिलहाल इसमें यूनेस्को की नेटवर्क ऑफ लर्निंग सिटीज में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लो, ठीक है भाई, ठीक है।
ठीक है, अरे लेट नहीं हुए, टाइम ही 8:30 दिया था आज का तो। सर कहना है आज का क्वेश्चन भी एकदम पूछो, एकदम पूछा जाए। चलिए आगे आइए, next, which of the following city, कौन सा सिटी है hosting the seventh edition of Space Expo 2022? Space Expo 2022 कौन सा सिटी होस्ट कर रहा है? एक्चुअली मैंने अभी पीपीटी देखा तो उसमें देखा कि यहाँ पर नाम ही लिखा हुआ था। Correct answer is Bengaluru, Bengaluru is the correct answer. Bengaluru में ये Space Expo हुआ जिसको हम लोग बोल रहे हैं B S X, B S X, ठीक है ना, ये बी एस एक्स यहां पर हुआ, बी एस एक्स 2022। यहां पर क्या हुआ है कि जो भी आपके स्पेस से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, जो भी आपके स्पेस से रिलेटेड चीजें हैं, उसको यहां पर इस एग्जीबिशन में पोर्ट्रे किया जाएगा, दिखाया जाएगा, ठीक है ना, उसको इस एग्जीबिशन में पोर्ट्रे किया गया है। ये कहां पर, ये कहां पर एक्सपो हुआ है? ये Space Expo seventh edition Bengaluru की सिटी में किया गया है, ठीक है, बेंगलुरु की सिटी में किया गया है, नोट कर लीजिए। ये क्लास अभिनेश सुबह होती है 9 बजे, ठीक है, आज ये यहां पर हुई है। व्हाट इज एक्सपो? भाई एक्सपो क्या होता है, एक तरीके से हम कह सकते हैं एक एग्जीबिशन होती है, एक एग्जीबिशन होती है जहां पर मतलब बहुत ही बड़े मात्रा में, बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में, जैसे कि आपको कार एक्सपो होता है जहां पर अलग-अलग कंपनीज की कारें आपको एक जगह मिल जाएंगी और सारी कार्स की एग्जीबिशन लगा जाती है। वैसे ही आपको डिफेंस एक्सपो होता है, डिफेंस से रिलेटेड जितनी चीजें होती हैं वो एक ही जगह शोकेस करी जाती हैं। सिमिलरली यहाँ पर Space Expo हुआ है तो जो भी चीजें आपकी स्पेस प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं उसको यहाँ पर शोकेस किया जाएगा। इस चीज को इसरो ने किया है, इनॉग्रेट लॉन्च किया है। साथ में इसके साथ इनस्पेस भी था। इनस्पेस का फुल फॉर्म आपको पता है, that is, that is what is IN-SPACe. IN-SPACe basically क्या होता है, ये आपका space promotion and authorisation centre है, ठीक है, Indian national space promotion and authorisation centre. तो इन लोगों ने मिलकर यहां पर ये एक्सपो किया है, ये एक्सपो बेंगलुरु में हुआ है, नोट कर लीजिए, नोट कर लो, please note it down, note कर लीजिए, नोट कर लीजिए, क्लियर है? चलो आ जाओ। सर हम लोग जो भी नोट्स पढ़ रहे हैं बनाए थे वो 2023 बिल्कुल कर सकते हो, Current Affairs छोड़ दो, बाकी सारा स्टैटिक रहेगा, वो सब आपका सेम रहेगा। चलिए आगे आ जाइए, next, which of the following person inaugurated the National Legal Service Authority NALSA Centre for Citizen Service? अभी देखो मैंने शायद ये आपको क्वेश्चन अलग तरीके से बताया था किसने सेंटर का इनॉग्रेशन किया, लेकिन अभी पूछ रहा है यहाँ पर कि जो ना, नालसा जो है, NALSA, what is NALSA? It is the National Legal Service Authority. अब देखो इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, इसका ऑब्जेक्टिव है फ्री लीगल एड प्रोवाइड करना, इसका ऑब्जेक्टिव है फ्री लीगल एड प्रोवाइड करना, ठीक है, फ्री लीगल एड प्रोवाइड करना मतलब आपके कॉन्स्टिट्यूशन में भी आर्टिकल 39 ए के अंदर दिया हुआ है कि भाई जो भी पुअर सेगमेंट के लोग हैं जो अपना केस नहीं लड़ सकते या जो उनके पास पैसे इतने नहीं है कि वो अपनी लीगल, उनको कोई लीगल सपोर्ट मिल पाए या उसके लिए पेमेंट कर पाए, तो उसके लिए यहाँ पर फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाएगी। नालसा यहाँ पर वो बॉडी है। अब ये जो नालसा बनाई गई है ये, ये आपकी लीगल सर्विसेज, लीगल अथॉरिटी, ये आपकी लीगल सर्विसेज अथॉरिटी है उसके तहत बनाई गई है, उस एक्ट के तहत बनाई गई है। नेशनल लेवल पे नालसा काम करता है, स्टेट लेवल पे आपका स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी काम करता है, ठीक है ना। आपका नेशनल लेवल पे कौन सा काम करता है, नेशनल लेवल पे बात करेंगे तो ये आपका नालसा हो गया, ठीक है, नालसा हो गया। हम स्टेट लेवल की बात करेंगे तो वो आपका हो जाएगा स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी हो जाएगा। ऐसे ही आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होता है, ठीक है ना। हर लेवल पे आपको इस तरह की बॉडी बनाई जाती है जो कि आपको फ्री लीगल एड प्रोवाइड कर सके। तो अभी इसके लिए किसने यहाँ पर, ये कौन सा व्यक्ति है जिन्होंने इसका एक सेंटर इनॉग्रेट किया है, वो किया है यूयू ललित। यूयू ललित आपको पता है, he is the chief justice of India, ठीक है ना, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अब एक सवाल और आता है कि भाई इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है। एक सवाल और पूछता है कि नालसा के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन बनाए गए हैं। नालसा के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अभी रिसेंटली कौन बनाए गए हैं, डी, ये लिखिए justice, justice D Y Chandrachud, justice D Y Chandrachud ये बनाए गए हैं नासा, नालसा के, नालसा के रिसेंटली एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ठीक है। अभी अभी रिसेंटली इनको किसने यहाँ पर अपॉइंट किया था, ये अपॉइंटमेंट हुआ था by the president of India, ठीक है, द्रौपदी मुर्मू के, द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा, द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा हुआ था, ठीक है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अभी तक एग्जीक्यूटिव चेयरमैन यहां पर कौन थे, वो थे आपके यूयू ललित, ठीक है, उमेश ललित, लेकिन इनको लिफ्ट अप कर लिया गया है as the chief justice of India. Right now he is the patron of NALSA, ठीक है, he is the patron of NALSA. लेकिन अगर पूछेगा कि भाई नालसा का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है, तो he is he is justice D Y Chandrachud. बात समझ में आ गया, बात समझ में आ गया। चलिए आगे आ जाइए, करेक्ट आंसर हो गया इसका सी, उदय उमेश ललित, यू यू ललित। आगे आ जाइए नेक्स्ट, International Literacy Day कब होता है? International Literacy Day कब होता है? 8 September को होता है। Correct answer is 8 September, mark कर लीजिए। Correct answer is 8 September, mark कर लीजिए। अब इसकी थीम के बारे में पूछेगा, लिख लीजिए ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी, थीम पूछता है इसकी, थीम लिख लीजिए, थीम लिख लीजिए transforming literacy, transforming literacy, transforming literacy learning, learning spaces, transforming literacy learning spaces, ये है इसका थीम, ये है इसका थीम। अब यहां पर क्या हुआ था, कब ये डिसाइड हुआ, कब ये डिसाइड हुआ कि ये इंटरनेशनल हम लोग लिटरेसी डे ऑर्गेनाइज करेंगे? ये जो स्टार्टिंग में UNESCO का, ठीक है, UNESCO का यहां पर क्या हुआ था, प्लीज नोट कर लीजिए, मैं आपको बता देता हूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। UNESCO ने इसको डिक्लेयर किया था अपने 14 सेशन में, please note it down. 14 session हुआ था किसका, 14 सेशन हुआ था किसका, UNESCO का, ठीक है। UNESCO के 14 सेशन में, ये सेशन कब हुआ था, at the rate in the year 1966, तभी ये डिक्लेयर कर दिया गया था कि 8 September will be observed as the international literacy day which is called as the ILD, ठीक है, नोट कर लो, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो गया, 8 September, मार्क कर लिया जाए।
करेक्ट, September क्या हो गया, मार्क कर लिया जाए, ठीक है। तो International Literacy Day का थीम क्या है? ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस। 8 September को ऑब्जर्व होता है। UNESCO का 14 सेशन हुआ था 1966 में, तब यहाँ पर ये डिक्लेयर किया गया था कि हम लोगों का जो 8th International Literacy Day होगा, हम लोगों का जो International Literacy Day होगा वो 8 September को होगा। क्लियर है सर? NDA के एग्जाम में अनफेयर का यूज हुआ है, उसके लेकर कोई ट्विटर कैंपेन? ऑफ कोर्स देखो यार, actually we are waiting for UPSC का रिप्लाई। यूपीएससी स्टिल ऐसा नहीं है कि उस पर विश्वास उठ गया, मेरे हिसाब से मुझे लगता है UPSC will revert to this, ऐसा नहीं है कि यूपीएससी रिवर्ट नहीं करेगा, डेफिनेटली कुछ तो रिवर्ट इसमें आएगा, ठीक है। सर मैं आंसर देती तो आप नहीं लेते। अरे आकांक्षा कुमारी नाम ले रहे हैं, बताओ सर। एथिक्स क्या पूछ रहे हो? क्विक विजन सर, एथिक्स की कौन सी बुक और एस आई एस एस के लिए कैसे स्ट्रैटेजी बनाओ? अभी तुम एथिक्स के पीछे क्यों पड़े हो? अभी तुम्हें पेपर 5 की क्या जरूरत है करने की भाई? पेपर 5 अभी मत पढ़ो, अभी जरूरत नहीं है। इस बार तुमको प्रीलिम्स देना है क्या? इस बार प्रीलिम्स देना है क्या? अगर प्रीलिम्स देना है तो बात समझ में आती है, नहीं देना है तो अभी जरूरत नहीं है, ठीक है ना, अभी जरूरत नहीं है। विजय की पीडीएफ शक्ति 2.0 के साथ दे दो। अच्छा चलो ठीक है, विल टॉक अबाउट, बताते हैं। SSC फेज 2 सिर्फ उन्हीं के लिए है क्या जो NDA 2 क्लियर हो जाए? मतलब अभी जो रिटर्न क्लियर करेंगे ऑफ कोर्स उनके लिए यहाँ पर होगा, उनके लिए यहाँ पर होगा। चलिए अब कुछ कुछ चीजें यहाँ पर UNESCO का यहाँ बता दीजिए, कुछ स्टैटिक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकता है। UNESCO कब बना था लिखिए यहाँ पर, 16 नवंबर, 16 नवंबर 1945 को UNESCO बन गया था। UNESCO का आपको हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? UNESCO का आपको हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? लिखिए पेरिस, लिखिए यहाँ पर पेरिस। अभी यहाँ पर कौन इसका हेड है? हेड कौन है UNESCO का? लिखिए ऑद्रे, ऑद्रे ऑजले, ऑद्रे, ऑद्रे ऑजले, नोट कर लीजिए, ऑद्रे ऑजले। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपके एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती हैं UNESCO को लेकर, ठीक है ना। ये पॉइंट याद रखिएगा और ये पॉइंट याद रखिएगा और डेट तो याद ही रखिएगा। क्लियर है? ठीक है जी, चलो आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल, हाँ जी, which state has been accredited, किस स्टेट को ये एक्रेडिटेशन दिया गया है, यानी ये रिकॉग्निशन दिया गया है the International Travel Award for 2023। International Travel Award 2023 किस स्टेट को दिया गया है? बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर कल्चर, ये दिया गया है वेस्ट बंगाल को। भाई साहब वेस्ट बंगाल को दिया गया है, मार्क कर लो, ठीक है, वेस्ट बंगाल को दिया गया है, पहले तो मार्क कर लो। सिंपल क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, I think it's a 1 star question, इसको आप छोड़ सकते हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये जो अवार्ड दिया जा रहा है ना, International Travel Award 2023 best destination culture, ये कुछ इतना खास अवार्ड है नहीं, ठीक है, इतना कोई खास अवार्ड है नहीं, ठीक है। अब इसको वैसे अगर आप बताओ कौन देता है सर इसको, कौन इसको देता है, ये कौन देता है इसको? पटवा देता है। कौन देता है? पटवा। अब पटवा का यहाँ पर लग रहा है बड़ा देसी नाम, बट है बड़ा अंग्रेजी नाम, प्लीज नोट करिए, पैसिफिक, Pacific area, Pacific area travel welfare association, travel welfare association, travel welfare association, ठीक है। तो ये इसके द्वारा एक्रेडिट किया जाता है, पटवा के द्वारा एक्रेडिट किया जाता है। Which state has been accredited? West Bengal. कौन किया है? पटवा, that is Pacific area travel welfare association वालों ने दिया हुआ है। और ये एक मेंबर है, ये जो पटवा है, it's a member of the UNESCO, sorry United Nations, United Nations World Tourism Organisation, W U N W T O, United Nations, United Nations, United Nations World, World Tourism Organisation, World Tourism, World Tourism Organisation, World Tourism Organisation, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका यूएनडब्ल्यूटीओ, ठीक है। नोट कर लो इस पॉइंट को, नोट कर लो इस पॉइंट को, नोट कर लो इस पॉइंट को, और ये आंसर तो मार्क कर लो। क्लियर है? ठीक है sir. We need offline in NDA please. Okay sir, NDA new batch कब लॉन्च होगा? मेरा क्लियर हो गया है, पर डैड ने बोला है नेक्स्ट अटेम्प्ट भी शुरू कर दो। अमृतांश कुमार, वेरी सून बेटा, very soon, maybe in a few days, ठीक है, in a few days we might launch it. Sir आपने NDA में तो गदर काट दिया, तुमने गदर काटा कि नहीं? हमारे काटने से क्या होगा? कटना नहीं चाहिए, बस काटना पड़ेगा तुमको, काटने वाले बनो, कटने वाले नहीं। सर मेरी एनसीईआरटी हो गई है, एनसीईआरटी हो गई है तो भैया अब इसके बाद अब जाओ ऑप्शनल्स पे, नोट्स बनाओ और ऑप्शनल्स पढ़ो, क्विक रिवीजन ऑप्शनल्स पढ़ो, choose your optionals. Ethics ethics उस साल दे, उस साल पढ़ना शुरू कर देना जिस साल तुम्हें मेंस देना हो, ठीक है। पहले ऑप्शनल्स पढ़ो, कहां से कहां तक आएगा। देखो यार अब कहां से कहां तक आएगा, मैं तो कहता हूं अगस्त से आ सकता है, अगस्त से आएगा आपका, आपका एग्जाम कब है? अप्रैल, लास्ट में अप्रैल में ना, तो मार्च तक का मान के चलो। लंबा अच्छा खासा Current Affairs आएगा इस बार, अच्छा खासा Current Affairs आएगा। अगस्त, September, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सात से आठ महीने Current Affairs भाई साहब। सर NDA के लिए Current Affairs बता दिया Preeti, very soon. UPSC batch कब स्टार्ट होगा? Very soon. चलो आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं पहले तो, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलो आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन, यस प्लीज आइए।
Who has been appointed as India's next high commissioner to Canada? यार ऐसे तो हर कंट्री का कोई ना कोई हाई कमिश्नर बनता ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी कौन अपॉइंट किया गया है? संजय कुमार वर्मा अपॉइंट किए गए, नोट कर लो। सिंपल क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है। अंशुमन गौर को ओवरटेक किया हुआ है, नोट कर लो। अंशुमन गौर को अंशु अंशुमन गौर को ओवरटेक किया हुआ है, ठीक है, अंशुमन गौर को ओवरटेक किया हुआ है, नोट कर लो। अन अरे अंशुमन गौर, इससे पहले अंशुमन गौर थे, उनको यहां पर ओवरटेक करके अब Sanjay Kumar Verma is the new is the new high commissioner to Canada. Next आ जाओ। PM Modi to unveil statue of Netaji Subhash Chandra Bose at, अब ये काफी फेमस न्यूज है, करंट आंसर है कर्तव्य पथ। अब देखो कर्तव्य पथ कहां से कहां तक है, इंडिया गेट से चालू हो रहा है, इंडिया गेट से शुरू हो रहा है और इंडिया गेट से जाएगा कहां तक, आपके प्रेसिडेंट के प्रेसिडेंट भवन तक, राष्ट्रपति भवन तक जाएगा, है ना। ये कहां तक जाएगा, राष्ट्रपति भवन तक जाएगा, राष्ट्रपति भवन तक जाएगा, ठीक है, राष्ट्रपति भवन। ये है आपका क्या, कर्तव्य पथ। अब कर्तव्य पथ में आपको पता है इंडिया गेट पे क्या किया गया है, इंडिया गेट पे इन्होंने क्या किया है, हमारे पीएम साहब मोदी साहब ने स्टैचू अनवेल करी है सुभाष चंद्र बोस की, ठीक है ना, एससी बोस की। तो पहले यहाँ पर ये मूर्ति नहीं हुआ करती थी, ठीक है, यहाँ पर एक लैंप जलता था, अब उस जगह इंडिया लैंप, यहाँ पर इंडिया गेट के नीचे सुभाष चंद्र बोस की जी की मूर्ति यहाँ पर अनवील कर दी गई है। इस पूरे कर्तव्य पथ पे आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा red and green, red and green, red and green colour का ग्रेनाइट मिलेगा, ठीक है ना, मतलब रेड सैंडस्टोन मिलेगा जो पूरा फुटपाथ पे लगा रहेगा, सैंडस्टोन टाइप का लगा रहेगा और ये आपको पूरा फुटपाथ पे मिलेगा, ठीक है, फुटपाथ पे मिलेगा। Foot along this Kartavya Path, along this Kartavya Path आपको स्टेट वाइज, ठीक है, आपको स्टेट वाइज यानी हर स्टेट की कुछ खास बात जो है स्टेट वाइज आपको फूड स्टॉल्स मिलेंगी, फूड स्टॉल्स मिलेंगी। ये सब जो किया गया है this is done under the project called as, जिसको एक प्रोजेक्ट हम क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं विस्टा, इसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट, ठीक है ना, क्या बोलते हैं इसको हम लोग, central vista redevelopment redevelopment project, ठीक है ना। इस रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत यहां पर क्या क्या चीजें चेंज करी गई हैं, एक तो किया गया है न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग बना दी गई है, new parliament building, new parliament building जो कि एक ट्रायंगुलर शेप में है, जो कि एक किसमें है, ट्रायंगुलर शेप में है, नोट कर लीजिए, ठीक है ना, नोट कर लीजिए। इसके अलावा और भी कई सारी चीजें हैं जो यहाँ पर चेंज करी गई हैं, but one of the important thing is this. उसके अलावा यहाँ पर नेशनल एम्बलम भी लगाया गया है, एक नेशनल एम्बलम भी बड़ा सा लगाया गया है पार्लियामेंट की बिल्डिंग के ऊपर, ठीक है। All these things are the part of the Central Vista redevelopment project के तहत ही किया गया है। तो यही नाम जो भी आपको दिख रहा है, जैसे इससे पहले भी कई सारे नाम बदले गए हैं, for example seven RCR road, seven RCR, ये पता है क्या था, ये पहले प्राइम मिनिस्टर का क्या था, रेसिडेंस था, है ना। सेवन रेस कोर्स रोड, ये पीएम का रेसिडेंस था, लेकिन इसका नाम बदले क्या कर दिया गया है, लोक कल्याण लोक कल्याण मार्ग कर दिया गया है, लोक कल्याण मार्ग नाम कर दिया गया है। इस तरह से यहाँ पर नाम चेंज किए गए हैं। ऐसे ही यहाँ पर इसका नाम भी जो राजपथ था उसका नाम भी कर्तव्य पथ कर दिया गया है, उसका नाम भी अब कर्तव्य पथ कर दिया गया है। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। क्लैट में Current Affairs सिक्स मंथ्स का कर लो। वैसे तो, वैसे तो यार क्लैट फ्लैट में बहुत ही कम लेवल का आता है, बट you never know कहाँ से कहाँ तक, बट स्टिल ठीक है, आपको छह महीने तो कम से कम पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है, छह तो महीने कम से कम पढ़ने पड़ेंगे। सर NDA वन दो हज़ार तेईस के लिए किस मंथ से Current Affairs बता बताया तो तुम लोगों को यार, आपको पढ़ना पड़ेगा अगस्त मंथ से, अगस्त से जहां तक हो गया वहां तक पढ़ो। जिन लोगों ने अटेम्प्ट दिया वो रिवाइज भी करे पुराना वाला, और अगस्त से लेकर मार्च तक। बेटा देखो लड़ाई इतनी ज्यादा है ना कि अगर ये पढ़ते जाओगे, रिवाइज करते जाओगे, जो लोग ने अभी इस बार अटेम्प्ट दिया है और जो लोग ने मार्च से लेकर मार्च से लेकर जुलाई तक का Current Affairs पढ़ा, ठीक है, वो तो रिवाइज करते रहे, इसको इसको रिवाइज करते रहे, और अब इस बार अगस्त से मार्च कर ले तो आपका देखो जो लोग NDA देने वाले हैं, जो लोग NDA देने वाले हैं वन ऑफ 2023, मैं उनसे ये कहूंगा कि आप जो है, क्योंकि पैटर्न मैं ये देख रहा हूं, मैं पैटर्न ये देख रहा हूं कि भाई छह महीने से बियॉन्ड भी पीछे भी पूछ रहा है। जैसे इस बार उसने यूनियन टेरिटरी पे सवाल पूछ दिया, कौन से यूनियन टेरिटरी को मर्ज किया गया था, कुछ टाइम पहले की बात है वो, इस बार मैंने नहीं पढ़ाया था, ठीक है ना, इस बार मैंने उसको नहीं पढ़ाया था, ठीक है। तो अभी क्या है यहाँ पर, अभी आपका ये हो गया कि यार अगर आप मार्च जुलाई का पढ़े रहोगे और अगस्त से मार्च पढ़ लोगे तो मेरे ख्याल से अब आपका एक साल का Current Affairs तैयार हो जाएगा, एक साल का। और एक साल का Current Affairs में मेरे ख्याल से अब कोई Current Affairs नहीं बचेगा। जैसे होता है ना कि सर ये नहीं हो पाया, पुराना था, ये पुराना था, तो अब आप एक साल का Current Affairs पढ़ोगे तो मेरे हिसाब से आपका Current Affairs कोई नहीं छीन सकता। और जो CDS देने जा रहा है भाई साहब, मान के चलो पंद्रह में पंद्रह सवाल कर ले जाओगे, फिफ्टीन में फिफ्टीन क्वेश्चंस Current Affairs के आराम से कर ले जाओगे। पंद्रह सवाल बहुत मैटर करते हैं Current Affairs के CDS के अंदर या NDA के अंदर, दस सवाल दस बारह सवाल जो भी आते हैं बहुत मैटर करते हैं, ठीक है, ठीक है ना। चलो आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ भाई, अब देखिए यहाँ पर which experiment of NASA successfully creates oxygen on Mars. अब मार्स पे कौन सा यहाँ पर ये एक्सपेरिमेंट है नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है जो ऑक्सीजन क्रिएट करता है? It is मॉक्सी। क्या नाम है? मॉक्सी, मार्स ऑक्सीजन, ठीक है ना, मार्स ऑक्सीजन यहीं से बना है और एक्सपेरिमेंट है ये, ठीक है ना। मार्स, मार्स के ऊपर, मार्स पे ऑक्सीजन क्रिएट करना, यहां पर क्या कर रहा है मॉक्सी, ये एक तरह का लंच बॉक्स जितना बड़ा है, ठीक है, it's merely a lunch box size, ये आपको मियरली लंच बॉक्स साइज का मिलेगा। और यहां पर ये क्या कर रहा है, ये ऑक्सीजन क्रिएट कर रहा है, ठीक है ना, ये ऑक्सीजन क्रिएट कर रहा है, क्रिएट करने के लिए काम कर रहा है। This is very very important, इसको नोट कर लीजिए। नासा का ये मिशन है मॉक्सी मिशन, प्लीज इसको नोट डाउन कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, ठीक है भाई।
Mars oxygen in situ resource, इसका फुल फॉर्म लिख लीजिए, मार्स ऑक्सीजन, मार्स ऑक्सीजन। अब देखो इन सितु, इन सितु मतलब आप समझ ही सकते हो वहां पर किया गया, बनाया गया, ठीक है। Mars oxygen in situ resource utilization experiment, resource utilization, utilization experiment, ये है आपका, ये है आपका मॉक्सी। क्या कर रहा है MOXIE? Basically Mars oxygen in situ मतलब क्या होता है, वहीं के वहीं प्रोड्यूस करना। एक्स सितु क्या होता है, कहीं बाहर, ठीक है, कहीं बाहर, वो होता है ex situ. But in situ is something, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम एनिमल कंजर्वेशन की बात करें तो भाई इन सितु क्या है कि आप कहीं से जानवर लाके एक जगह पर रख देते हैं, वहां पर उनको कंजर्व कर रहे हैं। What is ex situ? कहीं जानवर वाइल्ड में ऑलरेडी हैं और वहां आप चारों तरफ बाउंड्री क्रिएट कर देंगे, that is ex situ conservation. Similarly यहां पर इन सितु मतलब जहां पर वो है तो वहीं पर मार्स पे ही ऑक्सीजन बनाने की कोशिश करी जा रही है, ठीक है। ये उसका एक्सपेरिमेंट है जिसको बोलते हैं मॉक्सी एक्सपेरिमेंट, ठीक है। क्या बोल रहे हैं इसको? मॉक्सी एक्सपेरिमेंट बोल रहे हैं। नोट कर लीजिए, नासा का ये एक्सपेरिमेंट है। एक तो आपसे पूछ सकता है मॉक्सी एक्सपेरिमेंट कौन कर रहा है, नासा कर रहा है, याद करिएगा। ऑब्जेक्टिव क्या है उसका? ऑक्सीजन बनाना मार्स पे, बस यही तीन चीज याद रखना है आपको। अपना लिखोगे ना नोट्स, तो नोट्स पे लिखिए मॉक्सी, मॉक्सी के नीचे लिखिए आप उसका फुल फॉर्म, फुल फॉर्म के नीचे लिखिए यहाँ पर एट द रेट नासा के द्वारा चलाया जाता है। फिर लिखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करना, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करना, ठीक है ना। बस इतना ही आपको उसमें नोट करना है, ज्यादा नोट नहीं करना है। क्लियर है? चलो आगे आ जाओ, next question. Which government launch the Pudhumai Penn scheme for girl students. अब देखो यार ये स्कीम है, मेरे ख्याल से अगेन स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम है, आपके NDA CDS एग्जाम में नहीं आने वाली, नहीं आने वाली, नहीं आने वाली। क्या ऑब्जेक्टिव है इसका? गर्ल स्टूडेंट्स का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। मैं तो देखो सारे सवाल कराऊंगा, चाहे टुच्चा सवाल हो चाहे अच्छा सवाल हो, मैं सवाल सारे कराऊंगा क्योंकि डेली Current Affairs हो रहा है। तो भाई ये जो पुदुमई पेन स्कीम है ये गर्ल स्टूडेंट्स के लिए स्कीम है और ये किसने लॉन्च करी है? ए उत्तर प्रदेश, बी मध्य प्रदेश, सी तमिलनाडु या डी राजस्थान। अब नाम से पता चल रहा है ये तमिलनाडु की स्कीम है, ऐसा नाम लिखा है पुदुमई पेन स्कूल, और ऑप्शन भी ऐसे बनाए गए हैं जो कि कहीं से लग भी नहीं रहे हैं कि भाई ये ऑप्शंस, ये ऑप्शंस, अ, कुछ और मतलब किसी और स्टेट को रेफर करें। मेरे ख्याल से ऑप्शन अगर थोड़े बहुत यहाँ पर ऐसे होता है कि केरला होता तो आप शायद कंफ्यूज हो सकते थे, लेकिन यहाँ पर साफ-साफ दिख रहा है कि भाई देखो ऑब्जेक्टिव भी क्लियर है स्कीम का। स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है? गर्ल स्टूडेंट्स के लिए, गर्ल स्टूडेंट्स के लिए स्कीम चालू की गई है पुदुमई पेन स्कीम। कौन से राज्य ने करी है? तमिलनाडु। वन स्टार क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, कोई भी क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, हु विल लॉन्च दी प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान। मेरे ख्याल से बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लिख लो फाइव स्टार क्वेश्चन। इकलौता क्वेश्चन है ये आज का, इकलौता क्वेश्चन है जो आज का, जिसको मैं फाइव स्टार बोलूंगा, और ये आपके आने के हाई चांसेस हैं। हो सकता हो ये ना आए, लेकिन जो मैं आपको उसमें फैक्चुअल डेटा बताने जा रहा हूं वो आपको यहां पर मिल सकता है, ठीक है। अब सबसे पहले तो यहां पर डेटा यही है कि भाई कौन इसको लॉन्च करने वाला है, पहले तो ये देख लो भाई। देखो इसको लॉन्च करने कौन लॉन्च करेगा? द्रौपदी मुर्मू, करेक्ट आंसर है, प्रेसिडेंट ऑफ दी ऑफ इंडिया। पहला चीज तो ये नोट कर लो। अब उसके बाद देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, नाम लिखा है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान।
आपको लग सकता है PM will be the correct answer, but इसको लॉन्च किसने किया है? प्रधानमंत्री साहब ने, प्रधानमंत्री जी ने किया हुआ है, ठीक है। ये स्कीम अभी आज 9 सितंबर 2022 को लॉन्च हुई है। इसका आप डेट भी याद रखना, इसका आप डेट भी याद रखना, मेरे ख्याल से इसका डेट भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत। अब क्या ऑब्जेक्टिव रखा है इसका? ऑब्जेक्टिव ये है इसका कि हम 2025 तक, हम 2025 तक क्या करेंगे? टीबी एलिमिनेट कर देंगे इंडिया से। ये इंडिया का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो हमने वे अर्ली, क्योंकि देखो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, एसडीजी, जो आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं 17, उनमें क्या है कि भैया हम 2000, उसका गोल क्या है कि हम 2030 तक एलिमिनेट करेंगे। लेकिन इंडिया ने काफी अर्ली 5 साल पहले का ही टारगेट रख के कहा है कि हम 2025 तक टीबी को फुल्ली यहां पर क्या कर देंगे, एलिमिनेट कर देंगे, पूरे यहां पर इसको एलिमिनेट कर देंगे। साथ साथ यहां पर प्रधान, यहां पर क्या हुआ है, प्रेसिडेंट साहब ने यहां पर क्या किया, एक नया चीज का इनिशिएटिव लॉन्च किया जिसको बोल रहे हैं निक्षय इनिशिएटिव। क्या बोल रहे हैं इसको? निक्षय इनिशिएटिव बोल रहे हैं। निक्षय इनिशिएटिव का ऑब्जेक्टिव ये क्या है, ये इसी कैंपेन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक, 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 एक कंपोनेंट है, ठीक है ना, एक इसी का कंपोनेंट है। नोट कर लिया जाए, नोट कर लिया जाए, ठीक है, ठीक है ना। तो ये निक्षय जो है एक तरह का क्या है, ये ये एक इनिशिएटिव है, ये एक इनिशिएटिव है जो क्या करेगा, ये कैसा इनिशिएटिव है, ये ऐसा इनिशिएटिव है कि जो लोग टीबी के ट्रीटमेंट में अंडरगो कर रहे हैं, जिनका टीबी का ट्रीटमेंट इस वक्त चल रहा है, ठीक है, जो अंडरगो हो रहे हैं टीबी के ट्रीटमेंट में, उनको यहां पर क्या करना, उनको यहां पर सपोर्ट करना, ये इसका ऑब्जेक्टिव है निक्षय इनिशिएटिव का। मेरे हिसाब से आप ये भी याद कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो, ये आपके CDS एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा ये जो स्कीम है मैंने बताई दिया, ये 5 स्टार स्कीम है, प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान, प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान, ठीक है, ठीक है। सर मेरा एग्जैक्ट एनालिसिस करके 350 होगा, अब होगा कि नहीं? हो सकता है, हाई चांसेस, हाई चांसेस। अभी अपडेट नहीं है चीटिंग को लेकर, यूपीएससी के स्टेटमेंट के लिए वेट कर रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लो बेटा। कोई भी अगर यहाँ पर SSC की तैयारी कर रहा है, कोई भी अगर यहाँ पर रेलवेज की तैयारी कर रहा है, कोई भी अगर यहाँ पर किसी प्रकार की स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहा है, ठीक है, और इनफैक्ट मुझे लगता है ये सिलेबस, ये क्वेश्चन तो आईएएस की परीक्षा में आ सकता है। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान को लेकर भारत का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये कि भैया हम 2025 तक क्या करेंगे, टीबी एलिमिनेट कर देंगे। लेकिन जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसमें क्या टारगेट रखा गया है, उसमें टारगेट रखा गया है 2030 का। साथ में एक एलिमेंट और लॉन्च किया गया है जिसको बोल रहा है निक्षय, ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इसी स्कीम का, जिसके तहत जो भी लोग टीबी का ट्रीटमेंट अंडरगो कर रहे हैं, अभी जिनका हो रहा है, उनको यहां पर सपोर्ट करना फाइनेंशियली। बात समझ में आ गया?
सर मेरी इंग्लिश के कुछ वर्ड्स समझ में नहीं आते। देखो अभिनव राठौर, मैं ही कहूंगा कि बेटा इंग्लिश थोड़ा तुमको इंप्रूव करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर तुमको NDA देना है तो देखो यहाँ पर इंग्लिश का एक अलग से पेपर होता है, 50 सवाल आते हैं, 50 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, यू कैन नॉट ओवरलुक। अगर तुम CDS का पेपर देना चाहते हो तो भी यहाँ पर इंग्लिश का एक इंडिविजुअल पेपर होता है। अगर तुम आईएएस देना चाहते हो आगे जाके तो भी यहाँ पर इंग्लिश का जो एक पेपर होता है वो क्वालिफाइंग मार्क्स का होता है, क्वालिफाई करना ही पड़ता है। तो बेटा देखो बड़े बड़े UPSC के जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें आपको आ रहा है। अब आ जाओ SSC पे, SSC में बेटा आपको पेपर इंग्लिश का मिलेगा ही मिलेगा, आप इसको ओवरलुक नहीं कर सकते। तो बेटा कभी आप अगर इन सब चीज़ों में सोच रहे हो, जैसे कि आप आ जाओ बैंकिंग में, तो आपको बैंकिंग में भी बेटा आपको पेपर मिलने वाला है इंग्लिश का। इसलिए मैं कहता हूं कभी कुछ अगर आपको कभी लगता है कि इंग्लिश आपकी थोड़ी सी वीक है तो आप इंग्लिश को लेकर थोड़ी प्रैक्टिस करिए, और इसके लिए बेटर यह है कि आप न्यूज़पेपर को पढ़िए। You start reading the newspaper, start reading the newspaper. बेटा एक जोश दिखाओ, एक अपने अंदर एनर्जी दिखाओ, एक अपने अंदर एंथुजियाज्म दिखाओ कि मुझे कुछ कर दिखाना है। अभी तुमने अगर अलग सर के चैनल पे एक वीडियो गया था, जो बच्चा फरहान की बात हो रही थी, जो टॉर्च की लाइट में पढ़ता है, यार मैंने उसका वीडियो देखा, मुझे वो वीडियो देख के रोना आ गया। मतलब लिटरली मैं ऑफिस में बैठा था और मैं ऑफिस में बैठ के वो वीडियो देख ही रहा था, पर यार मैंने उसकी कहानी सुनी, I literally felt like crying, मुझे रोना आ गया। और उतना ही मुझे गजब लगा सर के लिए, मतलब जो उन्होंने किया है, मतलब जो seriously I can not, that can not be counted in words और that can not be expressed in words, but वो हर चीज वो स्टूडेंट अपने आप बयां कर रहा है, और स्टूडेंट का वो लगन, वो मोटिव, वो चीज देखकर मैं कितना मोटिवेट हुआ। मुझे लगा यार ऐसे लोग होते हैं, मतलब उसका आप लगन देखो, उसको हर दिन डिमोरलाइजिंग लगता होगा, उसको हर दिन लगता होगा कि यार आज हार गया, आज नहीं हो पाएगा, उसको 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 एवरी सेकेंड डे ये फील होता होगा कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, है ना, लेकिन उसने करके दिखाया। यार ये सब चीजें तुम लोग भी करो। नहीं आती है इंग्लिश तो बस सोचो ना कि इंग्लिश कैसे सीखे, क्या है ऐसा इंग्लिश में जो मुझे नहीं आ रही है। It's a very easy thing, आप कोई भी चीज इंग्लिश से पढ़ना स्टार्ट कर दो, ये मेहनत करनी पड़ेगी, कहीं चमकना है अलग से तो अपने आप को घिसना पड़ेगा। चमको, और चमकने के लिए वो मेहनत करो, क्योंकि चमकोगे नहीं तो यार कुछ नहीं हो सकता, और चमकना इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात यह भी कहूंगा कि अगर तुम्हें अपना कैलाइबर पहचानना बहुत जरूरी है, ये पहचानो कि तुम कहां चमक सकते हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने चमकने के तुम्हारा जोन क्या है उसको उसको एनालाइज करो, that is very very important कि आपको अपने चमकने को पहचानना है कि आप चमक कहां सकते हो। जैसे कि एक ड्रॉप ऑफ वाटर है, अगर वो बूंद, पानी का बूंद अगर समुंदर में गिरेगा तो क्या उस बूंद की कोई पहचान होती है? नहीं होती है। लेकिन वही बूंद अगर आपका कोई लोटस के प-, लोटस के पेटल्स के ऊपर गिर जाए, किसी लोटस के ऊपर गिर जाए, किसी गुलाब के ऊपर गिर जाए, तो वो पानी की बूंद अलग से चमकती है। सो इट इज लाइक कि आपको पहचानना पड़ेगा that where can you shine. ये मत सोचो पब्लिक ओपिनियन के बारे में, मत सोचो कि यार फला क्या कर रहा है, फला क्या कर रहा है, फला क्या कहेगा, फला क्या कहेगा, उसके बारे में मत सोचो। अपनी कैपेबिलिटीज को पहचानो, अपने आप को एनालाइज करो। तुम सबसे अच्छे टीचर हो अपने आप के, तुमसे ज्यादा कोई भी तुम्हें नहीं सिखा सकता, तुमसे ज्यादा तुम्हें कोई भी नहीं पहचान सकता।
अपने आप से सच बोलो और अपने आप को उस रास्ते पे चलना स्टार्ट कर दो। बेफालतू की भीड़, बेफालतू की भीड़ में भागने की कोशिश मत करो, ठीक है ना। मैं आप लोगों से यही कहूंगा, बेफालतू की भीड़ में भागने की कोशिश मत करो, ठीक है, ठीक है। SSB हिंदी में होता है या इंग्लिश में? अब देखो पुनीत गुज्जर का सवाल है, SSB हिंदी में। बेटा मान लो हिंदी में होता है और तुम्हारी पोस्टिंग ऐसी जगह हो गई और जगह से लोग भी आए, वो हिंदी नहीं बोल पाते हैं, तुम कैसे कम्युनिकेट करोगे? वो ऑफिसर्स कम्युनिकेट कैसे करेंगे? वो ऑफिसर्स जो भी हैं वो ऑफिसर किस प्रकार से बातचीत करेंगे? तुम्हें अगर मान लो कभी कहीं वहां पोस्टिंग कर दी गई, वहां पर हिंदी लोग नहीं बोल पा रहे हैं, तुम कैसे कम्युनिकेट करोगे? इसलिए English is a medium of communication. English को ऐसा बैरियर मत सोचा करो, इंग्लिश को as a medium of communication सोचा करो, ठीक है ना। क्या सर आप जैसे Current Affairs में सब कुछ करवाते हैं, तो मेरे, मेरे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि क्या आप NDA वाले Current Affairs, Current Affairs इनमें से बता सकते हैं? अच्छा, इनमें से Current Affairs NDA के लिए, देखो ये वाला NDA के लिए है, ये NDA के लिए है, ये NDA के लिए ही है। देखो यार आ तो कुछ भी सकता है, आ तो कुछ भी सकता है, बट ये मेरा एक्सपीरियंस है खाली, मैं तुम्हें अपने एक्सपीरियंस और अपने उससे बता रहा हूं। ये नहीं आएगा, ये नोट कर लो। ये CDS के लिए इंपॉर्टेंट है, CDS, IAS इनमें आ सकता है। NDA के लिए भी लिख सकते हो, बट NDA में साइंस से सवाल बहुत कम आते हैं, इसलिए मैं दे नहीं रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख लो, five star question, five star question है ये, फाइव स्टार क्वेश्चन देख लो, NDA नोट कर लो, NDA छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, लिख लो NDA, NDA. सब मेरे, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। देखो आ, आ तो कुछ भी सकता है, ये मत सोचो कि सर जो बता रहे हैं ये कहीं लिखा है कि यही पूछेंगे, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। ये बस मेरा एक्सपीरियंस है जो मैं कह सकता हूं कि ये आएगा या ये नहीं आएगा, ठीक है, ठीक है ना। ऑफ कोर्स जरूरी इंपॉर्टेंट है इस मंथ का Current Affairs UPSC के लिए भी, छोड़ दो उसको। मेरे ख्याल से which of the following join, छोड़ दो, छोड़ दो। यही है आज तीन चार क्वेश्चन आपके आए हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी क्लास आज की खत्म। इतना ही Current Affairs है, डेली का डेली कर लिया करो, काम बढ़िया आपका चल जाएगा, काम बढ़िया आपका चल जाएगा, ठीक है। 443 आ रहे हैं भैया, आगे तैयारी करो, 443 आ रहे हैं तो SSB की तैयारी शुरू कर दो, ठीक है, ठीक है। सर आप मेरे मेंटोर बन सकते हैं pw app पर, ऐसा भी है क्या कुछ? ये I am not aware of it.
हाँ, कब से टाइम चेंज हो गया? टाइम चेंज नहीं हुआ यार, आज कल और ऐसा रहेगा, थोड़ा समय मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, मूवमेंट में हूँ। Monday onwards back to normal हो जाएगा नाइन ए एम, ठीक है। सुबह ही क्लास करेंगे और मैं कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा और जल्दी करने का, शिफ्ट करने को, ठीक है, ठीक है। How to read the Hindu. Hindu पढ़ने के लिए पहले ज़रूरी है कि आप आप यूपीएससी का सिलेबस पढ़ो, आप यूपीएससी का सिलेबस पढ़ो। और हिंदू पढ़ना क्या है यार, शाम को अगर अखबार पढ़ न्यूज़ देख लोगे ना, शाम को एक एक हैबिट बना लो कि तुम्हें रात में एक घंटा न्यूज़ देखनी है, ठीक है, एक घंटा न्यूज़ देखनी है। ये हैबिट बना लो कि वन आवर तुम्हें रात में जब भी तुम डिनर करने बैठो, जब भी तुम खाना खाने बैठो, तुम न्यूज़ लगा लो। वन आवर तुमको न्यूज़ सुननी ही सुननी है। कोई भी चैनल लगा लो, क्योंकि देखो तुम नौ बजे से बैठो, नाइन पी एम, तुम नाइन पी एम से कुछ भी करने बैठोगे, हो सके पॉसिबली तो राज्यसभा टीवी लगा लो, और अगर नहीं हो पा रहा है तो कोई भी आप न्यूज़ चैनल लगा लो, एनडीटीवी लगा लो, नहीं देखना हो एनडीटीवी तो कोई भी एबीवीपी लगा लो, कोई भी चैनल लगा लो, ठीक है ना, एक कोई भी चैनल लगा लो और एक घंटा देखो, क्योंकि एक घंटे में आपको सारा क्रक्स हो जाएगा। मतलब अब हो सकता है एबीवीपी पे, एनडी, एनडीटीवी पे कोई एक पर्टिकुलर कार्यक्रम चल रहा है तो वो मत देखना, वो मत देखो, ऐसा चैनल देख लो, ऐसा चैनल देख लो जहां पर आपको दिन भर की एक आती ना हंड्रेड फटाफट न्यूज आते ना, सौ फटाफट न्यूज करके भी आता है, हंड्रेड फटाफट न्यूज, तो वो फटाफट न्यूज वाली सुन लिया करो, ठीक है, ये सुन लिया करो, तो आपको अगले दिन अखबार पढ़ना आसान रहेगा। आपको ये निकलना है कि भाई जो पॉलिटिकल न्यूज है, जो पॉलिटिकल न्यूज है उसको आपको रिजेक्ट कर देना है, ठीक है। और इसके अलावा जो न्यूज आ रही है जहां पर कुछ इनिशिएटिव, कोई स्कीम, कोई ऑब्जेक्टिव, कोई नाम, कोई पर्सन न्यूज, कोई प्लेसेस न्यूज, ये सब न्यूज में आया, वो आपको रीड करना है, कभी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए फिलहाल के लिए यहां पर रोकते हैं इसको, फिलहाल के लिए यहां पर अपनी क्लास रोक देते हैं, मिलते हैं अब कल। माइट भी आपको सेम टाइम मिले, या हो सकता है आठ बजे मिल जाए, या हो सकता है एक बार आप कम्युनिटी पोस्ट पे या फिर आप बैच आप, आप चैनल पे आके टाइम देख लीजिएगा, I let you know the timings, ठीक है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। पढ़ाई करिए, मेहनत करिए। जय हिंद, जय भारत।